हेलो एवरीवन, आज डेट है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ सितंबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है। आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहां पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि क्रा इस्तमस को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था सारगेसो सी को लेकर के, तो सारगेसो सी को अगर हम मैप में व्यू करें, Sargasso Sea North Atlantic Ocean के मिडिल पार्ट पर लोकेटेड है। पूरे वर्ल्ड में एकमात्र ऐसा सी है सारगेसो सी जिसकी भी कोई भी कोस्ट लाइन नहीं है, मतलब डायरेक्टली किसी लैंड एरिया से कनेक्टेड नहीं है। इसके चारों तरफ कुछ करंट जो है वो फ्लो करती हैं और वो ही इसको एक स्पेसिफिक रीजन के रूप में लोकेट करती हैं। इन करंट्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो वेस्टर्न पार्ट में यहाँ पर गल्फ स्ट्रीम फ्लो करती है, नॉर्दर्न पार्ट में नॉर्थ अटलांटिक करंट फ्लो करती है, ईस्टर्न पार्ट में कैनरी करंट फ्लो करती है और सर्दर्न पार्ट में यहाँ पर जो है वो नॉर्थ अटलांटिक इक्वेटोरियल जो करंट है वो फ्लो करती है। और ये करंट जो है वो ही इसको एक स्पेसिफिक रीजन के रूप में बनाती है। अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको करंट का जो फ्लो है उसको देखने पर लग रहा होगा कि एक साइकिल जैसी स्ट्रक्चर जो है उसका फॉर्म हो जाता है। अभी जो सारगेसो सी है यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर free floating golden brown seaweed जो है वो पाया जाता है और इसको सारगेसम के नाम से जाना जाता है, इसीलिए बोला जाता है कि इस सी को भी सारगेसो सी के नाम से जाना गया। अगर हम बात करें सारगेसो सी की तो यहाँ पर सेलिनिटी लेवल जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसका बेसिक रीजन ये है कि ये जो भी करंट इसके चारों तरफ फ्लो करती हैं वो यहाँ पर फ्रेश वाटर की मिक्सिंग नहीं होने देती हैं। दूसरी यहाँ पर जो विंड जो है उसकी भी स्पीड जो है वो काफ़ी कम है, जिसकी वजह से भी फ्रेश वाटर की मिक्सिंग इस एरिया में नहीं हो पाती है। और यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो हाई रेट देखने को मिलता है, जिसकी वजह से इवेपोरेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का होता है और इसी वजह से इस रीजन में सेलिनिटी लेवल जो है वो इंक्रीज होता रहता है। तो ये बेसिक फैक्ट्स हैं सारगेसो सी को लेकर के जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। The Hindu को डिस्कस करने से पहले हम Mentorship प्रोग्राम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। 2023 में अगर आप यूपीएससी का एग्जाम दे रहे हैं तो Mentorship प्रोग्राम जो है ये आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। इसमें हमारे जो मेंटोर हैं वो आपको डेली बेसिस पर टारगेट इस तरीके से डिवाइड करते हैं कि आपका जो सिलेबस है वो प्रीलिम्स से पहले कवर भी हो जाए और आपका रिवीजन भी कंप्लीट हो जाए। साथ ही साथ में आपका स्टैटिक और करंट अफेयर्स जो है उनको भी इंटीग्रेटेड फॉर्म में यहाँ पर प्रिपेयर करवाने की कोशिश की जाती है। आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के इसके बेसिक फीचर्स को व्यू कर सकते हो और अगर आपको लगता है कि आपको बेनिफिट देगा ये आपको जो टारगेट डिसाइड करने में, आपके सिलेबस को डिवाइड करने में जो काफ़ी ज़्यादा हर्डल और प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, उसको काफ़ी ईजी वे में टैकल करने की कोशिश करेगा। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है फ्रंट पेज पर और न्यूज़ रिलेटेड है। आप सभी को पता है कि इंडिया ने इंडिपेंडेंस गेन करने से पहले हमारे इंडिया में अलग-अलग एरिया में अलग-अलग प्रिंसली स्टेट थी और इसी तरीके का एक प्रिंसली स्टेट था हैदराबाद। तो हैदराबाद में निज़ाम रूल करते थे। तो यहाँ पर निज़ाम की जो स्वॉर्ड जो है, तलवार जो है, वो दोबारा से अब इंडिया में लौट आई है। लगभग एक सेंचुरी पहले, मतलब 1905 में ऐसा बोला जाता है कि देखो ये जो ऑब्जेक्ट्स जो इंडिया में लौटे हैं इनको लेकर ये बोला गया था कि चुराए गए हैं, लेकिन कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स भी मिले हैं जिसमें बोला गया था कि महाराजा किशन प्रसाद से ये जो स्वॉर्ड है इसको खरीदा गया था। और ग्लासगो का जो म्यूजियम है जिसको मैनेज करता है ग्लासगो लाइफ, वो इन सारे ऑब्जेक्ट्स को इंडिया को वापस लौटा रहा है। तो यहाँ पर हैदराबाद, निज़ाम, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो जाते हैं। इसके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो आप सभी को पता है 15 अगस्त 1947 को जब इंडिया एक इंडिपेंडेंट कंट्री के रूप में अपने आप ने अपने आप को एस्टेब्लिश किया, तब हमारे इंडिया के कुछ प्रिंसली स्टेट थे जिन्होंने मना कर दिया था कि वो इंडिया के साथ में नहीं आएंगे, क्योंकि जब इंडिया को इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया जा रहा था तब ये बोला गया था कि इंडिया दो पार्ट में डिवाइड होगा, इंडिया एंड पाकिस्तान, और जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो चाहे तो इंडिया के साथ जाएं, चाहे पाकिस्तान के साथ जाएं, और चाहे अपने आप को इंडिपेंडेंट रखें। हालांकि अगर हम बात करें तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और उनके साथ में मिलकर के जो भी उनके एसोसिएट थे उन्होंने इंडिया के मैक्सिमम जो प्रिंसली स्टेट्स हैं उनको इंडिया के साथ में मिला लिया था। लेकिन कुछ प्रिंसली स्टेट्स थे जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर, हैदराबाद और गुजरात में जूनागढ़, इन्होंने बोला कि हम इंडिपेंडेंट रहेंगे। तो हैदराबाद को मिलाने के लिए इंडिया के लिए, क्योंकि हैदराबाद जो है उन्होंने अपने आप को इंडिपेंडेंट रखा, लेकिन सर्दन पार्ट जो है, जैसे कि अगर हम पेनिनसुलर इंडिया की बात करें तो जो सर्दन पार्ट है वो इंडिया के साथ में आया। तो यहाँ पर पीस और स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के लिए इंडियन गवर्नमेंट ने बोला कि हमें कुछ प्रॉब्लम हो रही है, इसीलिए इंडियन आर्मी ने यहाँ पर एक तरीके से एनक्रोच करने की कोशिश की। यहाँ के जो प्राइवेट मिलिशिया थे निजाम के, जिनको राजकर के नाम से जानते हैं, उन्होंने यहाँ पर प्रोटेस्ट भी किया और थर्टीन टू एटीन सितंबर 1948 में इंडियन आर्मी ने यहाँ पर ऑपरेशन पोलो लॉन्च किया और उसी के बेसिस पर जो हैदराबाद है उसको अपने इंडिया में मर्ज कर लिया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आपको ध्यान में रखना है कि किस तरीके से हैदराबाद को मर्ज किया गया था इंडियन इंडिया की जो टेरिटरी है उसमें। अब आपको ये बताना है कि जम्मू एंड कश्मीर और जूनागढ़ इनके जो एक्विजिशन था वो उनके फॉर्म ऑफ एक्शन क्या थे, मतलब किस तरीके से उनको जो है वो एक्वायर किया गया, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए, देखो रशिया और यूक्रेन के बीच में जो वॉर है वो काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है। मैक्सिमम टाइम हमने ये देखा कि रशिया ने यूक्रेन के मैक्सिमम पार्ट को अपने अंडर कर लिया। यहाँ पर मैप के थ्रू भी शो कर रखा है कि ये जो रीजन है जिसमें आपको यहाँ पर लाइनिंग दिख रही है, ये पहले से रशिया के अंडर था। ये रेड कलर जो है ये वो रीजन है जिसके ऊपर रशिया ने क्लेम कर दिया है अभी वॉर स्टार्ट होने के बाद में, फेब 2022 के बाद में। और ये जो ग्रीन कलर है इसमें यूक्रेन जो है वो क्लेम कर रहा है कि दोबारा से उनको इन, इन एरिया को जो है वो दोबारा से कैप्चर कर लिया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो अभी प्रेजेंट टाइम में यूक्रेन ने कुछ एरिया को लेकर के क्लेम किया है कि उन्होंने रशिया की जो आर्मी है उसके ऊपर अटैक किया, रशिया की आर्मी को यहाँ से विड्रॉ करने पर मजबूर कर दिया और कुछ एरिया को अपने अंडर कर लिया। अब इसी बेसिस पर रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने यहाँ पर क्लियरली कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिए हैं। उन्होंने ये बोला कि जिस तरीके से वेस्टर्न कंट्रीज यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं उसका रिजल्ट ये रहेगा कि रशिया जो है वो हर तरीके के वेपन्स को यहाँ पर यूज़ करेगा। मतलब एक तरीके से उन्होंने न्यूक्लियर थ्रेट देने की यहाँ पर कोशिश की है। उन्होंने बोला है कि रशिया के पास में हर तरीके के वेपन हैं और हम यहाँ पर हर तरीके के वेपन को यूज़ करेंगे अगर हमारे जो बेसिक ऑब्जेक्टिव हैं या जिन पॉइंट्स को लेकर के इशू क्रिएट हुआ था और यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज़ ने अगर इसी तरीके से यूक्रेन को सपोर्ट करने की कोशिश की तो इसका जो रिजल्ट है वो गलत निकल करके आएगा। आप सभी को पता है इस आर्टिकल में अगर हम बात करें या फिर आपको जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग होगी कि यूक्रेन और रशिया के बीच में ये प्रॉब्लमेटिक इशू जो स्टार्ट हुआ उसका बेसिक रीजन यही है कि रशिया जो है, सॉरी यूक्रेन जो है वो नाटो ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बनना चाहता था और यहाँ पर रशिया ये चाहता है कि उसके बॉर्डर एरियाज तक नाटो ऑर्गेनाइजेशन का जो एस्टेब्लिशमेंट है वो देखने को ना मिले, नहीं तो आने वाले टाइम में उनके बॉर्डर एरियाज पर इशू जो है वो क्रिएट होंगे। तो इस यही एक बेसिक रीजन है जिसकी वजह से ये वॉर जैसी सिचुएशन जो है वो बनी हुई है। हालांकि अगर हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो यूक्रेन के साथ में इशू है, लेकिन अभी दो यूरोपियन कंट्रीज ने जो है वो नाटो ऑर्गेनाइजेशन की मेंबरशिप ज्वाइन की है। इसके बारे में आप उन दोनों कंट्रीज के नेम जो है वो आप कमेंट बॉक्स में बताओगे। और वो, वो कंट्रीज हैं जो काफ़ी लंबे टाइम से उन्होंने अपने आप को वॉर और इस तरीके के इश्यूज से अपने आप को दूर रखा है और पीस और स्टेबिलिटी के नाम पर उन्होंने वर्ल्ड में अपने आप को एस्टेब्लिश किया है। लेकिन उन्होंने जिस तरीके से नाटो ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया है इससे लगता है कि रशिया को कि आने वाले टाइम में इशू जो है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो सकते हैं और उन्हीं को काउंटर करने के लिए जो प्रॉब्लम है, ये जो भी इशू है वो काफ़ी लंबे टाइम से चलता आ रहा है और उसके ऊपर कोई रिजल्ट जो है वो निकल करके सामने नहीं आ रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर।
और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है, इस आर्टिकल में जो अभी हमने डिस्कस किया फ्रंट पेज पर कि रशिया और यूक्रेन के बीच में क्या इशू है, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट जो आर्टिकल है, देखो हमारी जो गवर्नमेंट है वो जल्द ही न्यू फॉरेन ट्रेड पॉलिसी जो है वो लेकर के आएगी। इस आर्टिकल में बताया गया है कि जो करंट ट्रेड पॉलिसी जो चल रही है उसको 2015 में लॉन्च किया गया था, कोविड से जस्ट पहले, जब कोविड को लेकर के लॉकडाउन लगा उसके जस्ट पहले इसकी एंडिंग हुई, लेकिन इसको एक्सटेंड कर दिया गया टाइम टू टाइम, क्योंकि इस तरीके की एक्टिविटीज़ पर काम करने के लिए या एक बेसिक प्रोविजन जिनके ऊपर फोकस किया जाए उसमें टाइम कंज्यूम हो रहा था, तो उसी को फॉलो किया गया। अब इसको चेंज करके नई पॉलिसी जो है उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि देखो अब पॉलिसी में किन पॉइंट्स के ऊपर स्पेसिफिक फोकस किया जाएगा। तो अगर हम हमारी गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स की बात करें तो उनके बेसिस पर ये लगता है कि हमारी गवर्नमेंट जो है वो इम्पोर्ट को रिड्यूस करते हुए एक्सपोर्ट पॉलिसी जो है उसके ऊपर स्पेसिफिक फोकस करेगी। स्पेसिफिक कुछ ऐसे कोशिश की जाएगी कि जो हमारा एक्सपोर्ट है वो ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ हो, अदर कंट्रीज़ के ऊपर जो हमारी डिपेंडेंसी है उसको भी ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी और अपने लेवल पर गवर्नमेंट जो है वो सेल्फ रिलायंट होने की कोशिश करेगी। तो यहाँ पर कुछ डाटाज की बात भी की गई है कि अगर हम प्रेजेंट टाइम में देखें तो वैसे तो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट में जो गैप है वो ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन अगर हम मनी के बेसिस पर देखें तो इंडिया जो है वो एक्सपोर्ट को एक तरीके से इंक्रीज़ कर रहा है और इम्पोर्ट के ऊपर धीरे धीरे अपनी जो रिलायबिलिटी है अदर कंट्रीज़ के ऊपर उनको डिक्रीज कर रहा है और खुद को ही सेल्फ रिलायंस करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर जो आर्टिकल है, राइटर ने हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन की प्रियम्बल है और इसके बाद में जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ जिनको बाद में इंसर्ट किया गया था, इसके बारे में एक कंपैरिजन किया है। राइटर ने यहाँ पर बोला है कि देखो जो राइटर है, यहाँ देखिए एक सेकेंड, तो राइटर ने यहाँ पर हमारे प्रियम्बल में थ्री इंपॉर्टेंट जो वर्ड्स हैं उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात रखी है कि यहाँ पर स्टार्टिंग में है हम्म, कि देखो लिबर्टी, इक्वलिटी और फ्रेटर्निटी, ये तीन ऐसे प्रिंसिपल हैं जिनको आप इक्वली सेपरेट लेवल पर एक तरीके से ट्रीट नहीं कर सकते। इन तीनों को आप जो है वो इंटीग्रेटेड फॉर्म में ट्रीट करोगे तभी जाकर के इनके रिजल्ट निकल करके आएंगे। यहाँ पर कंस्टिट्यूएंट असेंबली की कुछ कन्वर्सेशन के बारे में भी बताया गया है कि हमारे बी आर अंबेडकर जिन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फॉर्मेशन में, उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बात भी रखी थी। उन्होंने ये बोला था, they form a union of trinity in the sense that to divorce one from the other is to defeat the very purpose of democracy. तो इसमें बी आर अंबेडकर ने बोला कि अगर तीनों को सेपरेट करने की कोशिश की या एक को भी हमने कम प्रायोरिटी दी तो जो बेसिक हमारा फंडा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फॉर्मेशन का जो बेसिक पर्पज है वो डिफीट होता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर जो आर्टिकल है उसमें राइटर ने बताया है कि ये तीनों चीज़ें हमें लिबर्टी भी देनी है, इक्वलिटी भी देनी है और फ्रेटर्निटी भी देनी है। हालांकि जो फ्रेटर्निटी जो वर्ड है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है ये जो it is often forgotten that fraternity assuring the dignity of the individual and the unity of the integrity of the nation, मतलब पर्सनल लेवल पर भी फ्रेटर्निटी और अगर हम बात करें कंट्री के लेवल पर भी fraternity is along with justice, liberty and equality among the basic values inscribed in the preamble of the Constitution of India, whose first line asserts we the people of India have solemnly resolved to secure to all its citizen of India. मतलब सभी कंट्री के जो सिटीजन्स हैं उन सभी के लिए बेसिक प्रोविजन है। अब यहाँ पर राइटर ने ये बोला है कि हमारे जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो हैं जिनको बाद में इंसर्ट किया गया forty second constitutional amendment act 1976 article 15 subclause A, उसका जो पार्ट है उसमें बोला गया है कि एवरी सिटीजन की ये ड्यूटी है कि हार्मनी और कॉमन जो स्पिरिट है उसको हम प्रमोट करने की कोशिश करें हमारे पीपल ऑफ इंडिया जो हैं उन सभी में, और रिलीजियस, लिंग्विस्टिक, रीजनल और सेक्शनल डाइवर्सिटी जो है उसको ख़त्म करके एक तरीके से इक्वलिटी एस्टेब्लिश करने की कोशिश करें। तो यहाँ पर राइटर ने बताया है कि ये सिर्फ गवर्नमेंट की जिम्मेदारी नहीं है। अभी प्रेजेंट टाइम में जिस तरीके के अगर हम बात करें रिलीजन बेसिस पर या फिर बात करें लिंग्विस्टिक बेसिस पर जो इशू देखने को मिल रहे हैं उन सभी को ख़त्म करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो सिर्फ गवर्नमेंट की नहीं है, उसके साथ में जो इंडिविजुअल पर्सन है, जो हमारे सिटीजन है, उन सभी की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और तभी जा कर के ये जो प्रॉब्लम है, जो भी इशू है प्रेजेंट टाइम में सोसाइटी में, उन सभी को हम सॉल्व कर पाएंगे। Next important article page number 9 पर, और यहाँ पर जो आर्टिकल है देखो चाइना और इंडिया के बीच में जो डिसएंगेजमेंट प्रोसीजर है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल वाले रीजन में, वो एक तरीके से इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। तो इस आर्टिकल में राइटर ने बताया है कि जो पेट्रोलिंग पॉइंट 15 जो है वहाँ पर इंडिया और चाइना जो है उन्होंने अपनी अपनी आर्मी को विड्रॉ करने की कोशिश की। तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की अगर हम बात करें तो आप सभी को पता है कि अक्साई चीन वाला जो रीजन है जो इंडिया का पार्ट है जिसको चाइना ने क्लेम कर दिया है कि हमारे अंडर आता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को भी अगर आप लद्दाख वाले रीजन में व्यू करोगे तो मैक्सिमम पार्ट जो है वो इंडिया वाले रीजन में एग्जिस्ट करता है और उस एरिया में एक बफर जोन क्रिएट करने की कोशिश की है। मान लो आप एग्जाम्पल के थ्रू इस तरीके से समझो कि मान लो यहाँ पर अगर हम इंडिया के मैप को इस तरीके से शो करें तो ये जो है वो इंडिया का लद्दाख वाला रीजन, तो यहाँ पर जो है इस रीजन के ऊपर जो है वो चाइना क्लेम करता है। ये जो है वो L A C line of actual control. अब यहाँ पर बफर जोन क्रिएट करने की कोशिश की है कि हम जो है मान लो एग्जाम्पल आपको देने की कोशिश की है कि हम भी 10 किलोमीटर पीछे होंगे, आप भी 10 किलोमीटर पीछे होंगे, मतलब एक तरीके से इंडिया का ही जो लैंड एरिया है वहाँ पर ही इंडिया की जो आर्मी है उसको विड्रॉ कर दिया गया है और एक तरीके से इंडिया के ही लैंड एरिया को एक तरीके से कंसर्न क्रिएट किया जा रहा है। और यही चाइना का एक मेन पॉइंट है कि इस तरीके से अदर अदर एरियाज पर इंडिया की आर्मी को विड्रॉ करके बहुत सारे एरिया को अपने अंडर कैप्चर करना।
तो यहाँ पर हमने कल भी डिस्कस किया था कि यहाँ पर रीजनल एरिया में जो लोग रहते हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है बफर जोन क्रिएट होने की वजह से। मतलब इंडिया के जो पर्सनल लोग हैं, पॉपुलेशन है, उनको भी नुकसान हो रहा है। और हमारे जो अगर हम बात करें बॉर्डर एरियाज़ पर तो वहाँ पर भी इश्यूज हमें देखने को मिल रहे हैं। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, देखो तेलंगाना में जो सिकंदराबाद है वहाँ पर अभी एक एक्सीडेंट हुआ। एक्सीडेंट के बाद में बारे में the Hindu में भी आया था, अदर न्यूज़पेपर में भी आपने रीड किया होगा कि वहाँ का जो एक होटल है उसमें आग लग गई September ट्वेल्व को, और जिसमें आठ लोग जो हैं, जो गेस्ट थे होटल में, उनकी डेथ हो गई। ओके, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि इस तरीके के इशू से पहले अगर हम बात करें तो कुछ टाइम पहले जो है वो भी अदर एरियाज़ में इस तरीके के इशू देखने को मिले थे। सबसे मेन प्रॉब्लम ये है कि जो भी बिल्डिंग है जिस पर्पज़ के लिए उसको बनाया जाता है उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर की एक बेसिस लाइन जो होनी चाहिए उसके ऊपर फोकस ही नहीं किया जाता है। टाइम टू टाइम हमारी इंडियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट वो अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए, जैसे कि आपको होटल बनाना है तो उसके कुछ बेसिक टर्म्स एंड कंडीशन है, जैसे आपको हॉस्पिटल बनाना है तो उसकी basic and terms and condition है। बहुत बार आपने अपने लोकल एरिया में देखा होगा कि एक घर बनाया गया था, एक हाउस बनाया गया था, बाद में उसको कैप्चर किया जाता है और एज ए रेंट जो है उसको एक हॉस्पिटल में चेंज कर दिया जाता है या उसको होटल में चेंज कर दिया जाता है। तो यही बेसिक रीजन है कि इस तरीके के जो इशू हैं वो टाइम टू टाइम इंडिया में देखने को मिलते हैं। मतलब जो हमारी बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसको लेकर के जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा है। ना सिर्फ इम्प्लीमेंट किया जा रहा है उन मैनेजमेंट के थ्रू, ना इसके अलावा जो हमारी गवर्नमेंट है उनके जो ऑफिशियल है जिनकी ड्यूटी है कि टाइम टू टाइम इस तरीके की जो बिल्डिंग है उनको रिव्यू किया जाए, जो भी इशू है उनको सोल्व करने की कोशिश की जाए, इस तरीके का जो इंस्पेक्शन है वो भी नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से फायर रिलेटेड जो इश्यूज हैं वो टाइम टू टाइम हमारे इंडिया में देखने को मिलते हैं। तो बेसिक सॉल्यूशन यही है कि यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन अपनी तरफ से रोल प्ले करे, जो भी आप इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हो उसमें जो बेसिक गाइडलाइंस हैं उनको आप इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करो। फायर जैसे इश्यूज हैं तो उनके सॉल्यूशन के लिए भी हमारे जो बिल्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए कुछ गाइडलाइंस हैं, उन सभी को हमें फॉलो करना चाहिए ताकि इस तरीके के इशू जो हैं फ्यूचर में देखने को ना मिले। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर टेन पर, और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है इस आर्टिकल में देखो ये बताया गया है कि 2022 में हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट नया लेकर के आई है। पहले जो एक्ट था उसको यहाँ पर चेंज करने की कोशिश की गई है। इसमें बोला गया है 19 September को मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने क्रिमिनल प्रोसीजर एक्ट 2022 का जो भी नोटिफिकेशन है उसको रिलीज कर दिया है। ये जो एक्ट है इसको पार्लियामेंट के द्वारा मार्च में ही पास कर लिया गया था, लेकिन अभी जो है इसको अडॉप्ट नहीं किया गया था। तो अब यहाँ पर कुछ बेसिक प्रोविजन जो है उसको लेकर के दिए गए हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये जो एक्ट है वो किसके बारे में है, तो एक्ट ये है, पहले जो ओल्ड एक्ट था उसका स्कोप सिर्फ finger impression, footprint impression, photograph of convicted prison prisoner and certain category of arrested and non convicted person on the order of magistrate. Magistrate बोले तभी जाकर के और लोगों के आप जो है फोटोग्राफ, फिंगरप्रिंट ये ले सकते हो, लेकिन जो कन्विक्टेड लोग हैं उनके तो लिए जाते थे। अभी क्या है, प्रेजेंट टाइम में इसको चेंज करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि पहले नाइनटीन ट्वेंटीज़ का जो एक्ट है उसके अकॉर्डिंग काम हो रहा था, तो इसमें बोला गया कि उस समय इस तरीके की टेक्नोलॉजी नहीं थी। अभी प्रेजेंट टाइम में टेक्नोलॉजी जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई है, तो उन्हीं टेक्नोलॉजी के बेसिस पर जो नया एक तरीके से हम जो भी चीज़ें हैं, जो भी प्रोसीजर है, उनको इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि जो भी इश्यू है उसको एक तरीके से सॉल्व किया जा सके और जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया जा सके। ओके, तो यहाँ पर ये जो नया एक्ट है वो एम्पावर करता है मजिस्ट्रेट को कि किसी भी पर्सन के आप कोई भी मेजरमेंट्स के लिए बोल सकते हो, जो अभी तक कन्विक्ट्स और या फिर कोई पर्सन हीनियस क्राइम में इन्वॉल्व है तो सिर्फ उसी के लिए रिजर्व रखा गया था। अब जो है वो यहाँ पर बताया गया है कि it also enable the police up to the rank of a head constable to take measurements of any person who resist or refuse to give measurements. As per the rules, measurements include finger impression, palm print, footprint, photograph, iris and retina scan, physical biological sample and their analysis, behavior attributes including signature, handwriting or any other examination referred to in section 53 or section 53A of the Code of Criminal Procedure 1973. हालांकि जो बायोलॉजिकल सैंपल में डीएनए के बारे में क्लियरली नहीं बोला गया है कि डीएनए को भी एक तरीके से लिया जा सकता है, नहीं लिया जा सकता, लेकिन यहाँ पर जब इस बिल को पास करवाने की कोशिश की जा रही थी तब अपोजिशन ने बोला था कि इस तरीके का जो इशू है वो प्राइवेसी, जिसको सिक्योर करने की कोशिश की गई थी कि 2017 के पुट्टास्वामी केस में कि privacy is a fundamental right, okay, और यहाँ पर उसको वायलेट करने की कोशिश की जा रही है और वो पर्सन जो किसी केस में इन्वॉल्व है या नहीं है, कन्विक्टेड है या नहीं है, उनके भी ये सारे सारे जो हैं वो मेजरमेंट्स लिए जा सकते हैं। और हेड कांस्टेबल लेवल का जो ऑफिसर है उनको रैंक का जो भी मेंबर है पुलिस का उसको अलाउ कर दिया गया है। ओके, तो यहाँ पर कुछ चेंजेस जो किए गए हैं उनको लेकर के इशू बना हुआ है। दूसरा इसमें बताया गया है कि जो भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन ली जा सकती है, सिग्नेचर लिए जा रहे हैं या जो भी अदर्स जो भी इंफॉर्मेशन ली जा रही है उनका मिसयूज किया जा सकता है। ये सारे जो डाटाबेस हैं उनको एनसीआरबी में प्रोटेक्ट किया जाएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि टाइम के बाद में अगर ये लगे कि जिनके भी डाटा इकट्ठे किए गए, जिस केस के लिए किए गए थे, उनमें उनका कोई रोल नहीं है, तो उसके बाद में उनको ख़त्म कर दिया जाएगा जो भी मेजरमेंट्स लिए गए थे, ऐसा बोला गया है इस एक्ट में। ओके, तो यहाँ पर सबसे बड़ा इशू जो है इस एक्ट को लेकर के वो प्राइवेसी को लेकर के ही रखा गया है। यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो झारखंड की जो डोमिसाइल पॉलिसी है उसके बारे में बताया गया है।
कि झारखंड जो है उन्होंने 1932 को अपना एक बेस लाइन डिक्लेयर करने की कोशिश की है कि 1932 के जो लोग हैं उसके बाद के जो लोग हैं उनको डोमिसाइल डिक्लेयर किया जाए और उनका जो हेमंत सोरेन कैबिनेट का जो झारखंड की सीएम है उनका जो प्रपोजल है उसको यहाँ पर अप्रूव किया गया है कि 1932 को एक कट ऑफ ईयर के रूप में डिक्लेयर किया जाए कि डोमिसाइल पॉलिसी जो है वो 1932 के बेसिस पर इम्प्लीमेंट होगी। ओके, ये जो यहाँ पर बताया गया है कि यूनियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने इसको कॉन्स्टिट्यूशन के नाइन शेड्यूल में रखा है। नाइन शेड्यूल में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के ऐसे लॉ या कुछ भी ऐसी चीज़ें अगर वहाँ पर रख दी जाती हैं तो उनका जुडिशियल रिव्यू करना जो है वो एक तरीके से मुश्किल हो जाता है। लेकिन ये बोला गया है कि अगर वहाँ पर कोई भी एक्ट जो है वो अगर वायलेशन करता है किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से तो उनको जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। ओके, तो यहाँ पर ये बताया गया है कि 1932 के बेसिस पर यहाँ पर डोमिसाइल पॉलिसी को एप्लीकेबल किया जाएगा और जो लोगों को ऐसा लगता है कि उनका नाम जो है या उनको जो भी ज़मीन है लैंड एरियाज वो नहीं दिया जा रहा है तो वो अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर के अदर प्रोसीजर को लेकर के विलेज लेवल पर जो है वो अपना एक्टिविटीज़ को कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर ट्वेल्व पर और यहाँ पर बिहार में बोला गया है सीआरपीएफ चीफ के द्वारा कि बिहार को नक्सल प्रेजेंस जो थी उसे फ्री कर दिया गया है और झारखंड में भी लास्ट स्टेज पे चल रहा है, जल्दी ही वहाँ पर भी ख़त्म कर दिया जाएगा और जो एक तरीके से पीस और स्टेबिलिटी जो है उसको लाने की कोशिश की जाएगी। तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बात अगर हम बात करें कि व्हाट इज़ नक्सलिज्म, देखिए जो नक्सलिज्म जो वर्ड है वो वेस्ट बंगाल का एक एरिया नक्सलबारी उससे डिराइव किया गया है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो सबसे पहले 1967 के टाइम में जो यहाँ के लैंडलॉर्ड्स थे और जो पीजेंट्स थे उनके बीच में लैंड डिस्प्यूट को लेकर के कुछ इश्यू क्रिएट हुआ था और उस टाइम कानू सान्याल और जगन सान्याल जो है उन्होंने ये बोला था कि जो भी पीजेंट्स हैं उनको इक्वली यहाँ पर लैंड जो है वो प्रोवाइड करवाई जाए, जो भी उनके राइट्स हैं वो दिए जाए। अब यहाँ पर इसकी वजह से ये जो नक्सलिज्म जो इशू है वो टाइम के साथ में इंक्रीज होता गया और हमारे इंडिया के कई स्टेट जो है वो प्रेजेंट टाइम में इसकी चपेट में है। ऐसा बोलते हैं कि जो नक्सलिज्म को जो फॉलो करते हैं, नक्सलिस्ट जो हैं वो माओइज्म जो पॉलिसी है, माओइज्म जो आइडियोलॉजी है उसको फॉलो करते हैं। माओइज्म आइडियोलॉजी क्या है, इसमें बोला जाता है कि स्टेट पावर को कैप्चर करो किसी भी तरीके से, जैसे कि आर्म्ड इंसर्जेंसी के थ्रू या फिर मास मोबिलाइजेशन के थ्रू या फिर स्ट्रेटजिक जो भी आपकी स्ट्रेटजिक पर्सपेक्टिव है उन सभी के थ्रू जो है वो स्टेट पावर को कैप्चर करने की कोशिश की जाए, ऐसा माओइज्म आइडियोलॉजी में बोला जाता है।
तो यहाँ पर ये बताया गया है कि हमारी जो गवर्नमेंट है, हालांकि उन्होंने टाइम टू टाइम कोशिश किया है कि नक्सलिज्म को ख़त्म किया जाए, जिसमें अगर हम बात करें तो हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने 2010 में ऑपरेशन ग्रीन हंट जो है वो लॉन्च किया था, ताकि नक्सल अफेक्टेड जो एरियाज़ हैं वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा फोर्सेज जो हैं उनको हम इम्प्लीमेंट करें, ताकि वहाँ पर जो इशू हैं वो ख़त्म हो सके। मैसिव डिप्लॉयमेंट के ऊपर काम किया गया था नक्सलबारी एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा आर्मी को वहाँ पर डिप्लॉय किया जा सके ऑपरेशन ग्रीन हंट में। दूसरा जो इनिशिएटिव है हमारी गवर्नमेंट का वो है कि रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन पॉलिसी, इसमें जो भी लोग इन्वॉल्व हैं नक्सलिज्म में उन सभी को निकाल करके मेन जो स्ट्रीम सोसाइटी है उसमें उनका इंक्लूजन किया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो 2018 में हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम भी लॉन्च किया था कि जो डिस्ट्रिक्ट जहां पर काफ़ी ज़्यादा वीक हैं बहुत सारे पॉइंट्स में, अगर हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में बात करें, हेल्थ एंड सैनिटेशन में बात करें, एजुकेशन में बात करें, तो इन सभी के ऊपर फोकस करके इन डिस्ट्रिक्ट के अपग्रेडेशन के लिए काम किया जाएगा। तो ये कुछ हमारी गवर्नमेंट जो है उसके कुछ इनिशिएटिव हैं। अगर हम सजेशन की बात करें तो हमारी गवर्नमेंट जो है उनको कोशिश की जानी चाहिए कि ज़्यादातर जो नक्सलिज्म जो इशू है वो थिक फॉरेस्ट वाले रीजन में देखने को मिलता है, तो वहाँ पर हमारी जो आर्मी है उनको ज़्यादा से ज़्यादा डिप्लॉय किया जा सके। नेक्स्ट सजेशन की अगर हम बात करें तो देखो यहाँ की जो लोकल पुलिस है, जो भी एरिया जहाँ पर नक्सलिज्म इशू है तो वहाँ की जो लोकल पुलिस है वो एक तरीके से इन पॉइंट्स के ऊपर ज़्यादा अच्छे से काम कर सकती है, क्योंकि वो वहाँ के कल्चर को भी समझती है, टोपोग्राफी को भी समझती है और वहाँ की लैंग्वेज को भी समझती है। तो जो लोकल पुलिस है वो इन इशू को, मतलब नक्सलिज्म जैसे इशू जो हैं उनको सोल्व करने के लिए और अच्छे से काम कर सकती है। जैसे कि इसके लिए आंध्र प्रदेश जो स्टेट है उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश भी की है और उन्होंने ग्रे हाउंड्स नाम से ग्रे हाउंड्स नाम से अपनी एक आर्मी, अपनी एक पुलिस फोर्स भी बनाई थी जो स्पेशल जो है वो नक्सलिज्म को टारगेट करने का ही काम करेगी। हमारी गवर्नमेंट ये भी काम कर सकती है कि जो पीस लविंग पीपल है और जो सिक्योर, मतलब पीस लविंग पीपल को तो हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी है और जो नक्सलिज्म जो है उस एरिया में डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना है। इस तरीके से भी जो लोग इन्वॉल्व है, क्योंकि वहाँ पर ये देखने को मिलता है कि वहाँ पर जो बेसिक इशू है, एक लाइफ को सर्वाइव करने के लिए जो बेसिक चीज़ें अवेलेबल होनी चाहिए उनको लेकर के काफ़ी प्रॉब्लम होती है। तो इन एरियाज़ में जब डेवलपमेंट किया जाएगा तभी जा कर के ये जो एरिया है वो मेन स्ट्रीम सोसाइटी में अपने आप को इंक्लूड कर पाएंगी। तो ये नक्सलिज्म से रिलेटेड बेसिक फैक्ट्स जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर ईडब्ल्यूएस जो कोटा है उसको लेकर के अभी डिस्कशन चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में, कल भी हमने डिस्कस किया था और यहाँ पर पिटिशनर्स ने बोला है कि ईडब्ल्यूएस कोटा देकर के जो एससी एसटी ओबीसी जो है उनके राइट्स को छीन लिया गया है और उनके जो राइट्स हैं कि और कॉन्स्टिट्यूशन में जिस बेसिक प्रोविजन पर रिजर्वेशन देने की बात की गई है उन सभी का यहाँ पर एक तरीके से वायलेशन देखने को मिलता है। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि टाइम के साथ में जो भी हम इंक्लूजन कर रहे हैं, जैसे रिजर्वेशन लाने की कोशिश की गई तो इसमें जो बेसिक प्रोविजन है कॉन्स्टिट्यूशन की उसके भी ध्यान रखे जाने चाहिए, ऐसे पिटिशनर ने बोला है। अब सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या रिजल्ट देगा वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ पर जो नेक्स्ट आर्टिकल है इसमें बताया गया है कि गवर्नमेंट ने बताया गया है, गवर्नमेंट ने ये डाटा बताए हैं कि खरीफ सीजन में जो राइस का आउटपुट होना चाहिए था उसमें थोड़ा सा जो टारगेट जितना था उसमें थोड़ी सी कमी देखने को मिली। इसका बेसिक रीजन अगर हम बात करें तो फार्मर्स जो है, जिस तरीके से फर्टिलाइजर्स के सीड के प्राइजेस बढ़ रहे हैं और जो भी इंसेंटिव जो है फार्मर्स को गवर्नमेंट से मिलने चाहिए थे उनमें कुछ प्रॉब्लम इशू देखने को मिल रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो एक तरीके से जो डिप्लॉयमेंट था या जो भी इरिगेशन एरिया था, जो भी एक तरीके से राइस का जो प्रोडक्शन एरिया था उसमें डिक्रीज देखने को मिला है। ओके, शोविंग एरिया जो था, सॉरी इरिगेशन एरिया नहीं, शोविंग एरिया जो था, तो इसकी वजह से एक तो वाटर की अवेलेबिलिटी, फर्टिलाइजर्स, ये सारे इशू ऐसे हैं कि फार्मर्स को किसी भी फसल को उगाने के लिए जो बेसिक एक इनपुट चाहिए उसी इनपुट ना होने की वजह से ये सारे जो इशू हैं वो देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है पेज नंबर 15 फॉरेन पेज पर, और यहाँ पर देखो अभी आप सभी को पता है कि चाइना जो है वहाँ पर जो मुस्लिम कम्युनिटी है वहाँ पर कुछ ऐसे इशू देखने को मिलते हैं जिसके लेकर के यूएन ने भी अपने स्टेटमेंट दिए कि चाइना को अपने कंट्री में रहने वाली हर पॉपुलेशन को लेकर के जो भी उनके राइट्स एंड पॉपुलेशन के वो दिए जाने चाहिए और उनकी जो ऊपर जो एट्रोसिटीज़ की जाती है वो नहीं की जानी चाहिए। तो यहाँ पर चाइना ने मुस्लिम जो सिटीजन है चाइना के उनको क्लियरली बोला है कि पहले जो है वो आप में पैट्रियोटिज्म होना चाहिए, मतलब अपनी कंट्री के लिए जो है वो आपका जो भी बेसिक पॉइंट है वो सबसे पहले होना चाहिए, उसके बाद सब कुछ आपके लिए आता है। ऐसे कुछ बेसिक प्रोविज़न जो है उनके लिए रखने की कोशिश की गई है। यहाँ पर जो आर्टिकल है वो अभी हमने स्टार्टिंग पेज पे जो डिस्कस किया था कि पुतिन ने बोला है कि न्यूक्लियर थ्रेट भी देखने को मिल सकती है। तो यूएस के जो प्रेसिडेंट हैं उन्होंने ये बोला है कि देखो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का जो स्पीच है उसमें क्लियरली ये बात बोली गई है कि जिस तरीके से रशिया की तरफ से थ्रेट देखने को मिल रही है उसकी वजह से अब तक जो भी हमने एक्टिविटीज़ की हैं कि न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन को लेकर के जो भी हमारी एक्टिविटीज़ हैं या जो भी उसके रिजल्ट होने चाहिए थे उन रिजल्ट का एक तरीके से वायलेशन देखने को मिलेगा। और ये टाइम टू टाइम जो वेपन प्रोलिफरेशन या फिर न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन के लिए जो काम किया जाता है उनको और तरीके से स्ट्रिक्ट तरीके से हमें लॉन्च करना होगा ताकि आने वाले टाइम में अदर कंट्रीज़ के बीच में भी अगर इस तरीके के इशू होते हैं तो उनको क्या नहीं यूज ना किया जा सके as a main weapon of कोई भी कन्फ्लिक्ट जो है उसको सॉल्व करने के लिए। ओके, तो जब इस तरीके के वेपन को लेकर के रिच होता है कोई कंट्री, तभी जाकर के कुछ बेसिक पॉइंट्स पर जो रिजल्ट निकल करके आना चाहिए वो नहीं निकल करके आता है। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Okay, thank you.